भारी बारिश से मुंबई का पसीना छूटने लगता है चंद घंटों की बारिश जिन्दगी ठप कर देती है सडके समंदर में तबदील हो जाती है सडकों पर दोड़ने वाली कारें पेदम हो जाती है ट्रेन की पट्रियों पर नाव चलानी पड़ती है ये हर साल होता है आफ़त आती है, मुंबई रोती है, तड़पती है लेकिन सूरत महीं बदलती सवाल उठता है सिस्टम पर की आखिर ये हालात हर साल क्यूं? मुंबई की हालत सुधरती क्यूं नहीं है? सरगार की योजनाओं का असर दिखता क्यूं नहीं है? मुंबई की इस हालत के लिए आखिरकार जिम्मेदार कौन है? आपको बताएंगे एक-एक सवाल का सच नहीं किये गए हैं समंदर के किनारे बसे मुंबई पर हाई टाइट का भी खत्रा है समंदर का पानी मुंबई के निचले इलागों में भर जाता है ड्रेनेस सिस्टम सरेंडर बोल देता है आखिर भारी बारिश्वी तो मुसीबत और बढ़ जाती है कौन भूल सकता है 26 जुलाई 2005 को बेहिसाब तवाही मची थी पूरी मुंबई में एक हजार से जादा लोगों ने जान गवाई थी करीब पांस सो पचास करोर रुपे की आर्थिक शती हुई थी हजारों बसे टैक्सी ओटो को नुकसान पहुंचा था 24 घंटे के लिए मुंबई पूरी तरह से ठप हो गई थी करीब 10 से ज्यादा दिनों तक मुंबई लोकल बंद रही थी मुंबई को बसाने में जिस तरह प्लानिंग की गई या जो लापरवाई हुई सरकारों ने जैसे अंदेखी की उसी का नतीजा अब मुंबई भुगत रही है दरसल साथ दूइपयों को पाट कर मुंबई ने आकार लिया इसमें बांदरा रिक्लेमेशन, बैकवे रिक्लेमेशन और नरीबन पॉइंट जैसे कई स्थानों को जोड़ा गया साथ ही मुंबई की 22 पहाड़ियों पर भी बस्तियां बसा दी गई ये सब किये जाने के दौरान चल निकासी का कोई ध्यान नहीं रखा गया मुंबई के भारी बारिश से तवाही मानों नसीब में लिख दी गई हो दुरुभागी ही है कि इस हालत से उबरने के अब तक फोस्त इंतिजाम नहीं किये गए है मुंबई से पंकच उपाध्याई के साथ बेरो रिपोर्ट आज तक नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले